Okay guys, सो इससे लास्ट वीडियो में हमने लाइक थ्योरेटिकल पार्ट देखा कि what is MobX and what are the concepts in MobX like action, observer state, computed value, side effects, okay, and observer क्या होता है, ये सब चीज़ें हमने थ्योरेटिकल पार्ट देखा था। और ये है पूरा theoretical part and okay, and अब हम ये सब चीज़ें हम प्रैक्टिकल करके देखने वाले हैं। तो गाइस मैंने क्या किया है कि अगेन ये एक सिंपल क्रिएट react ऐप का प्रोजेक्ट बनाया है। ओके, सो आपको I think पता ही होगा कि कैसे हम क्रिएट react ऐप का प्रोजेक्ट बना सकते हैं with the help of create React app. ये है हमारा क्रिएट react ऐप। मैं typescript का प्रोजेक्ट बनाता हूँ। ओके, तो लाइक जस्ट ये कमांड के थ्रू मैंने ये प्रोजेक्ट बनाया, नथिंग एल्स। ओके, सिर्फ ये चीज़ मैंने लाइक कमांड प्रॉम्प्ट पर रन की, तो mobx react एग्जांपल से मैंने बनाया और ये सेम प्रोजेक्ट में मैं गिटहब पे भी डाल दूंगा सो that आप चेक कर सकते हो। So let's start. सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक स्टोर बनाएंगे। ओके, सो सबसे पहले हम बनाएंगे स्टोर एंड एक बनाएंगे हम कंपोनेंट्स। ओके, गलती कर दी है। ओके, और एक बना लेंगे हुक्स का कंपोनेंट। सबसे पहले हम स्टोर बनाएंगे, फर्स्ट स्टोर, एंड स्टोर में हम देंगे लाइक सबसे पहले हम बेसिक से एक स्टोर बनाएंगे, उसका नाम होगा हमारा count store .ts। Okay, again ये typescript से रिलेटेड रहेगा। ओके, सो काउंट स्टोर बनाएंगे हम सबसे पहले। अगेन कैसे स्टोर बनाते हैं हम यहाँ पर, class count store. Okay, class बनाएंगे, क्लास के थ्रू यहाँ पर हम स्टोर बनाएंगे। लाइक जैसे मेरा काउंट हो जाएगा नंबर, नंबर स्टार्टिंग में हो जाएगा जैसे मेरा 1। ओके, डिफॉल्ट और नंबर हो जाएगा। एंड मेरा एक हो जाएगा कंस्ट्रक्टर। सो कंस्ट्रक्टर में हम क्या बनाएंगे, दिस, हाँ, तो कंस्ट्रक्टर में हम ऑब्जर्वर, सबसे पहले मेरे को इंस्टॉल भी तो करना है, npm install mobx and install npm install mobx करना है सबसे पहले मेरे को, हो गया था। एंड उसके बाद करना है हमको mobx होने के बाद, हाँ एक ये करना है मुझे, ये typescript के लिए रखता है अपने को, ts config में इसको चेंज करेंगे हम।
Done and MobX is installed. And after that हमको एक और वन मोर थिंग हमको इंस्टॉल करना है, वो है react के लिए लगता है, react इंटीग्रेशन में है यहाँ पर this one, एक लाइब्रेरी npm install। ये लाइक react के लिए हमको ऑब्जर्वेबल देता है, ये सब चीज़ें जो हमको यूआई पे रेंडर करने के लिए हेल्प करेगा। ओके कूल। सो सबसे पहले हम मेक ऑब्जर्वेबल का यूज करेंगे। वो करता क्या है? ओके, ये बताता है कि क्या एक्शन है, क्या वैल्यू है, क्या स्टेट है, ये सब चीज़ें बताता है। लाइक मेरा ऐसे काउंट हो गया, तो काउंट क्या है मेरा ऑब्जर्वेबल। ऑब्जर्वेबल का मीनिंग क्या हो गया कि काउंट की वैल्यू जब भी चेंज होगी हमको यूआई पे इस वैल्यू का पता लग जाएगा, तो इसको इन्होंने ऑब्जर्वेबल बोल दिया है। ओके, अब इसके बाद में एक बनाएंगे method increment. Okay, so increment क्या करेगा, इंक्रीमेंट मेरा क्या हो जाएगा, एक्शन हो जाएगा। Okay, तो this dot count plus plus. Okay, so increment क्या हो गया मेरा, एक्शन हो गया। मैंने बताया ना तीन चीजें रहती हैं इसमें, एक्शन, ऑब्जर्वेबल, ऑब्जर्वेबल मीन स्टेट की जो स्टेट हो गया ये स्टेट होगी, इंक्रीमेंट एक एक्शन हो गया, और एक बनाएंगे हम डिक्रीमेंट। ये क्या करेगा, माइनस माइनस करेगा। ओके, अगेन ये भी हमारा एक एक्शन हो गया। ओके, अब जो मैं आपको बोल रहा था ना कि इससे अलग क्या रहता है हमारा कंप्यूटेड वैल्यू, जो कंप्यूटेड वैल्यू रहती है। ओके, तो अब अपने को ये वैल्यू को गेट करना है यूआई पे, तो इसको बोल देते हैं हम काउंट वैल्यू, जैसे get value, get count value, count value. Okay, ये करेगा रिटर्न this dot count. ये हो गया हमारा कंप्यूटेड। ये सब हमारे किससे आते हैं, MobX से आते हैं। Action, computed, make observable, observable. ये बन गया हमारा प्लेन एक स्टोर, एक लाइक एक स्टेट बन गया, एक स्टोर बन गया। अब हम एक बनाएंगे रूट स्टोर।
तो यहाँ पर बनाएंगे हम एक root store dot ts, export interface I root store and इसमें हो जाएगा काउंट स्टोर। ये किस टाइप का है मेरा, इस टाइप का, ठीक है। एंड अब बनेगा मेरा एक्सपोर्ट क्लास रूट स्टोर बनाएंगे हम। रूट स्टोर क्या करेगा ना, अब आप क्या करोगे, मल्टीपल स्टोर्स को एक एक रूट स्टोर के ऊपर दे दोगे। ओके, और ये क्या करेगा, इंटरफेस करेगा इंप्लीमेंट, ये क्लासेस है मीन, एंड काउंट स्टोर करेगा ये, ठीक है। एंड फिर हम करेंगे कंस्ट्रक्टर, यहाँ पर एक कंस्ट्रक्टर होगा this dot count store equal to new, जो हमने स्टोर बनाया उसका इंस्टांस बनाएंगे, ठीक है। सिंपल, जस्ट रूट स्टोर में हमने जो एक स्टोर बना दिया, ये रूट स्टोर का हमने ये बना दिया। एंड अब मेरे को क्या है ना, मेरे को क्या करना है, जो जैसे ये तो मेरा ठीक है एक स्टोर है, मेरे को मल्टीपल स्टोर भी तो हो सकते हैं ना मेरे, और वो आपस में कम्युनिकेट करें, तो हम वो रूट स्टोर के थ्रू करवाएंगे। तो उसके लिए अपने को क्या लगेगा, उसके लिए हमको एक रूट स्टोर का एक और बनाना पड़ेगा, I store I root store type का। ओके, एंड नाम दे दो रूट स्टोर, एंड ये क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा रूट स्टोर, इस टाइप का होगा वो, इस टाइप का होगा। ओके, एंड यहाँ पर जस्ट सॉरी, अब पता क्या होगा, जितने भी मेरे स्टोर होंगे ना, मैं इस स्टोर पे दूसरे स्टोर को एक्सेस कर सकता हूँ with the help of this. And just यहाँ पर मैं this they दूंगा, तो ये स्टोर का जो इंस्टांस होगा वो मैंने पास कर दिया है। ओके, सो यहाँ से मैंने क्या कि जो रूट स्टोर का इंस्टांस है वो पास कर दिया है यहाँ पर। ओके, सो जो भी मेरे रूट स्टोर का होगा वो इस पे आ गया, और यहाँ से मैं एक्सेस कर सकता हूँ दूसरे स्टोर्स को। अभी मैं एक ही स्टोर बना रहा हूँ इसलिए आपको समझ नहीं आ रहा है, बट मैं जब दूसरा स्टोर बनाऊंगा तब आपको समझ आ जाएगा। ओके, तो ये रूट स्टोर बन गया है। एंड अब हमने एक स्टोर बना लिया, एक रूट स्टोर बना लिया है। अब हम इसको एक react के कंपोनेंट में यूज करेंगे। उससे पहले हम इसको एक Context के थ्रू इसको हम यूज करने वाले हैं। सो फिर उसके लिए आप क्या करेंगे, एक एक और बनाएंगे हम index.tsx। सो यहाँ पर हम Context बनाएंगे, use store context equal to create context बनेगा हमारा, जो क्या करेगा रूट स्टोर को न्यू रूट स्टोर। ठीक है, ये मेरा बन गया Context, सिंपल। ये मैंने Context बना लिया जो रूट स्टोर का बन गया है। I think अगर आपने Context पे मैंने एक फुल फ्लैश वीडियो बना रखी है, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हो कि Context कैसे हम बनाते हैं, कैसे यूज़ कर सकते हैं। एंड एक हुक बनाऊंगा मैं, अब हुक बनाएंगे लाइक जो मेरे स्टोर को एक use store .tsx। Okay, सो यहाँ पर क्या बनाएंगे, export const use store use context के थ्रू react से हम लेंगे, और जो मैंने रूट स्टोर Context जो मैंने बनाया है उसे थ्रू। ओके, ये हो गया रूट स्टोर सिंपल, बहुत सिंपल है। अब इसको हम कहाँ यूज करेंगे, कंपोनेंट्स में। कंपोनेंट्स बनाता हूँ मैं काउंट का एक, तो यहाँ पर मैं .tsx component बनाएंगे। अब हम वो क्या करेगा, एक्सपोर्ट कॉन्स्ट काउंट। अगेन जो मैंने आपको बताया था ना, ऑब्जर्वेबल के थ्रू हम करने वाले हैं। ऑब्जर्वेबल क्या करता है, हायर ऑर्डर कंपोनेंट है जो ये सब चीज़ें हमको, तो ये ऑब्जर्वेबल क्या करेगा, जो भी हमारे काउंट में कुछ भी चेंजेस, स्टेट में कुछ भी चेंजेस होंगे वो हमको यूआई पे मिल जाएंगे। यूज स्टेट से, सॉरी यूज स्टोर से, यूज जो हमने ये हुक बना दिया ना, इसके थ्रू हमारे पास क्या आ जाएगा, रूट स्टोर आ जाएगा, राइट। इसको हम यूआई पे यूज कर सकते हैं। अब मैं क्या करूँगा, जस्ट यहाँ से रिटर्न करूँगा डिव, यहाँ पर मेरा काउंट हो जाएगा। काउंट पे हम क्या करते हैं ना, अब I think आपको पता होगा कि सबसे पहले हम रूट स्टोर के अंदर क्या है मेरा count store, right. Count store के अंदर क्या है मेरा get count, right. And एक मैं अब मैं बटन बना लेता हूँ, इसमें मेरे दो बटन बनेंगे, एंड इसमें क्या रहेगा मेरा ऑन क्लिक। जस्ट अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ से मेरा एक्शन ट्रिगर होगा, राइट। तो कॉन्स्ट ऑन इंक्रीमेंट, ये क्या करेंगे, एक एक्शन ट्रिगर करेंगे हम, इसमें से root store dot count store dot increment से। अब देख रहे हो आप ये root store dot count store कर रहे हैं, तो इसको हम और लेवल पे भी यूज कर सकते हैं, इसकी हमको रिक्वायरमेंट नहीं होगी। ठीक है, हमने यहीं पर ले लिया उसको वैल्यू को, और यहाँ से हम ये होगा मेरा प्लस, और एक करेंगे हम माइनस, क्या करेगा डिक्रीमेंट और इंक्रीमेंट, एक मेरा है डिक्रीमेंट। ठीक है, सिंपल। अब इसको हम क्या करेंगे, काउंट को यूआई पे यूज कर लेंगे। यहाँ जस्ट हम अपने को इसकी भी रिक्वायरमेंट नहीं है, इस इमेज की भी रिक्वायरमेंट नहीं है। ठीक है, अब हमको क्या करना है, यहाँ स्टार्ट कर देना है। सिंपल गाइस। सो मैंने क्या किया, स्टोर बना लिया है एंड स्टोर बनाने के साथ साथ जस्ट एक रूट स्टोर बना लिया है, एक स्टोर बना लिया है और एक एक्शंस बनाए हैं हमने, जिसके थ्रू हम जस्ट प्लस माइनस मैंने काउंट बना लिया है और उसको हम यूज़ करेंगे यूआई पे। बिल्ड हो रहा है, कुछ इशू हुआ है, काउंट मैंने यूज़ किया है ना, क्या इशू है यूआई पे। अब हम देखते हैं इंस्पेक्ट एलिमेंट करके। Warning React JSX type is valid expected a string, कहाँ पर आ रहा है जो हमने सॉरी ये ऑब्जर्वर है मैंने, और ये ना मैंने गलत कर दिया, ये ऑब्जर्वर आएगा MobX react जो हमने लाइब्रेरी हो गया फुल। अब देखो मैं प्लस कर रहा हूँ तो प्लस हो रहा है, माइनस कर रहा हूँ तो माइनस। तो अब हम क्या कर रहे हैं, MobX की जो स्टेट है वहाँ से प्लस माइनस हो रहा है। अब आप देख रहे हो, आप डिबग कैसे करोगे इस चीज़ को, राइट, कि कौन सा एक्शन परफॉर्म हो रहा है कौन सा नहीं। तो MobX ने किया एक MobX ने हमको क्या दिया, एक लाइब्रेरी दे दी है जिसको हम यूज़ करेंगे। ओके, एंड उस लाइब्रेरी का नाम है, क्या नाम है उसमें, MobX लॉगर करके, MobX लॉगर करके लाइब्रेरी है, MobX हाइफन लॉगर। इस लाइब्रेरी का हम यूज़ करेंगे लॉगिंग करने के लिए। जैसे ये लॉगिंग इस टाइप से लॉगिंग कर देगा। तो जस्ट आप इसको यूज़ कर लीजिए। एंड इसको हम जो हमने स्टोर बनाया ना यहीं पर हम यूज कर देंगे। और हमको सिर्फ ये डेवलपमेंट इन्वायरमेंट में चाहिए, राइट। सो डेवलपमेंट इन्वायरमेंट में चाहिए तो हमारे पास process dot env dot node environment है हमारे पास, अगर वो डेवलपमेंट है सो हम क्या करेंगे, रिक्वायर, तो हमने अभी लाइब्रेरी लिया है MobX लॉगर से ले लेंगे। एक मेथड है enable logging, and just हम इनेबल लॉगिंग कर देंगे, सिंपल एज that. And आप इसको जस्ट यूज कर लो, बिल्ड हो रहा है ये। एंड आफ्टर that okay, अब देखो, अब मैं इसको क्लीन करता हूँ एंड प्लस करता हूँ। ये देखो एक्शन, मेरा एक एक्शन ट्रिगर हुआ, कौन सा एक्शन ट्रिगर हुआ, ओके, काउंट स्टोर से इंक्रीमेंट एक्शन। और जैसे मैं माइनस करता हूँ ये देखो डिक्रीमेंट एक्शन, मैं प्लस कर दूँ तो इंक्रीमेंट एक्शन ट्रिगर हुआ, +1 किया इंक्रीमेंट, -1 किया तो डिक्रीमेंट एक्शन ट्रिगर हुआ। और आप यहाँ पर पूरी इंफॉर्मेशन जाकर देख सकते हो पूरे स्टोर की, लाइक एक्शन हुआ, डिक्रीमेंट, इवेंट की इंफॉर्मेशन पूरी इन्होंने दी हुई है। सो ये है।
ये था एक सिंपल हमने एक स्टोर बनाया है एंड उस स्टोर में काउंट का एक मीन्स एक काउंट के थ्रू मीन्स काउंट का एक स्टोर बनाया है और उसको यूआई पे यूज़ किया है, सिंपल। और हमने एक लॉगिंग की है एंड इंफॉर्मेशन लॉग करने के लिए, लाइक कौन सा एक्शन परफॉर्म हो रहा है, कौन सा इवेंट ट्रिगर हो रहा है, उस सब इस सब चीज़ों के लिए जस्ट और में। ओके एंड गाइस अभी मैं क्या करता हूँ ना, अभी हम गिटहब पे इस प्रोजेक्ट को मैं ऐड कर देता हूँ। मेरी this one will be my new repository and इसका नाम होगा mobx react example. Description हम देते हैं mobx react examples, public रहेगा एंड रीडमी और कुछ करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। ओके एंड जस्ट हमको अब ये प्रोजेक्ट को ऐड कर देना है, तो ये सब चेंजेस मेरे इसमें ऐड कर देता हूँ। Okay guys, so git for changes, git push origin main। अब मेरे सारे चेंजेस मैंने गिटहब पे यहाँ पर ऐड कर दिए हैं इस रिपोजिटरी में। यहाँ पर आप पूरा आके देख सकते हो कंपोनेंट स्टोर एंड जो मेरे ये चेंजेस हैं ये भी मैं ऐड कर देता हूँ KeyNotes. ओके, तो मैं कहाँ पर ऐड करूँ इसको, यहाँ पर ऐड कर देता हूँ as a keynotes. Okay guys, so आप यहाँ पर मेरे देख सकते हो आके सभी चेंजेस जो अभी तक मैंने कर दिए हैं। अगर आपको KeyNotes देखने हैं वो भी यहाँ पर मिल जाएंगे।
सो ये था मेरा second part. First part में मैंने बताया what is MobX. Second part में हमने एक स्टोर क्रिएट किया और एक स्मॉल सा एग्जांपल देखा, एक रूट स्टोर क्रिएट किया, एक स्मॉल स्टोर, और उसके बिहाफ पे हमने ये सब चीज़ें की है। अब मेरा थर्ड वीडियो होगा, मैं लाइक मल्टीपल स्टोर बनाने वाला हूँ, टू मोर स्टोर बनाने वाला हूँ एंड थर्ड वीडियो में, और फिर रूट स्टोर को लाइक रूट स्टोर के थ्रू हम क्या करेंगे, एक स्टोर से दूसरे स्टोर के फंक्शन को एक्सेस करने की ट्राई करेंगे, स्टेट को एक्सेस करने की ट्राई। तो इससे हमारे पास क्या होगा, मीन्स हम मल्टीपल स्टोर को कैसे एक्सेस कर सकते हैं, मल्टीपल स्टोर कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हमारी थर्ड वीडियो में मैं कवर करूँ। Thanks all guys. अगर आपको कोई भी डाउट हो please let me know. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना।